हेलो माय यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि pregnancy में मिलने वाले कुछ ऐसे संकेत जिससे आप पता लगा सकते हैं कि गर्भ में पल रहा लड़का है या लड़की। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मैं जो वीडियो आपके साथ शेयर करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। प्रेग्नेंट होने पर माँ ही नहीं बल्कि पूरे परिवार को उत्सुकता रहती है कि गर्भ में क्या पल रहा है, लड़का या लड़की। इस वजह से इस विषय के ले में लेकर बहुत सारी धारणाएं, कहानियाँ और भ्रम पैदा होती हैं कि हमें मतलब आपने सुना होगा कि इसमें ऐसा होता है तो लड़की है, ऐसा होता है तो लड़का। ये सब जो भी बातें हैं वो कितनी वैज्ञानिक पर तर्क है वो मैं आज आपको बताऊंगी। तो पहला जो पॉइंट है वो है कि pregnancy में सिकनेस होना, मतलब उल्टी आना। तो ऐसा वैज्ञानिकों के अनुसार बताया है कि मॉर्निंग में तो जो भी उल्टी या वॉमिटिंग होती है वो स्टार्टिंग से फर्स्ट से लेकर के तीन महीने तक ये प्रॉब्लम नॉर्मल है और ये सब में होती है। इससे आप कोई भी पता नहीं लगा सकता है कि गर्भ में लड़का है या लड़की। सेकंड है हार्ट रेट के बारे में। तो ऐसा कहा जाता है कि अगर हार्ट रेट 140 है तो गर्भ में लड़का है। वैज्ञानिकों के अनुसार ऐसा कुछ भी नहीं होता है कि pregnancy में हार्ट रेट से हम पता नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि ये जो हार्ट रेट है वो बच्चे का फर्स्ट तो लड़का और लड़की का पता नहीं चलता है, क्योंकि यह जो है वैज्ञानिक भी पता नहीं लगा पाए हैं। और ये जो नॉर्मल है लड़का या लड़की 120 से 160 होती हैं, तो ये फर्स्ट जो पोजीशन होता है फर्स्ट फर्स्ट से तीन महीने तक, उसके बाद होती हैं तीन से छः महीने तक 140 से 160 होती हैं और लास्ट में जो है 120 से 140 पर आ जाती हैं। तो इससे हम कोई भी पता नहीं लगा सकते हैं। बालों का झड़ना, तो इसमें कहा जाता है कि अगर पेट में बहुत पेट में अगर लड़का होता है तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं और स्किन भी ख़राब होने लगती है, रिंकल्स और जो भी प्रॉब्लम आती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। पेट में बेबी पल रहा होता है, इसके कारण हार्मोन्स में बहुत ज़्यादा बदलाव होता है और हमारे स्किन में जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं और बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं। तो और कुछ खाने का मन होना, कहते हैं कि खट्टा खाते हैं तो लड़की होती है और मीठा खाते हैं तो लड़का होता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हार्मोन्स की वजह से और कुछ पोषक तत्वों की कमी के कारण हमें ऐसा लगता है। और कहते हैं कि बेबी बम्प अगर नीचे होता है तो लड़की होती है और ऊपर होता है तो लड़का होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। यह कोई भी शेप में हो सकता है, लड़की भी हो सकती है। कहते हैं कि अगर लड़का होता है तो मूड बहुत ज़्यादा फ्रेश।